नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। जे आर एफ हिंदी दो हज़ार इक्कीस की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई चार अपना शुरू कर रहे हैं, जिसमें वैचारिक पृष्ठभूमि के अंतर्गत हमने इससे पहले एक और लेक्चर किया था, जिसमें हमने मेनली नौ दस प्रश्नों को discuss किया था कि कौन कौन से जो प्रमुख बिंदु हैं जो हम इकाई चार में पढ़ने वाले हैं, और उससे रिलेटेड कुछ मोटी मोटी चीज़ें मैंने आपको बता दी थी कि इकाई चार में कौन कौन सी चीज़ें हैं, जैसे आपका भारतीय नवजागरण, स्वाधीनता आंदोलन आंदोलन हो गया, फिर हिंदी नवजागरण, और इसके साथ ही साथ खड़ी बोली आंदोलन, गांधी दर्शन, लोहिया, मार्क्सवाद, मनोविश्लेषणवाद इत्यादि इत्यादि। ये जो सारी चीज़ें हैं ये हम इकाई चार में पढ़ने वाले हैं। तो इससे पहले हमने यूजीसी नेट हिंदी की तैयारियों के लिए आपके लिए बहुत सारे लेक्चर्स तैयार कर लिए हैं, जिसके साथ ही साथ मॉक टेस्ट भी हमने हर एक यूनिट वाइज लगभग अपने बनाए हुए हैं प्लेलिस्ट में। तो आप चाहें तो उन लेक्चर्स को भी एक बार देख सकते हैं, क्योंकि यूजीसी नेट की परीक्षा के लिए वे सब बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। तो आज हम जो आपका चौथा यूनिट है, देखिए वैचारिक पृष्ठभूमि, इसके ऊपर बहुत कम लोगों ने लेक्चर्स तैयार किए हैं और हमने ये कोशिश की है कि वैचारिक पृष्ठभूमि के ऊपर लगातार अब आपके लिए एक या दो दिन छोड़ के लगातार आपको एक लेक्चर डिलीवर कर दिया जाए, जिससे हमारा जो चौथा यूनिट है वो यूजीसी नेट की परीक्षा से पहले पहले हम उसको कंप्लीट कर लें और जितनी भी चीज़ें इसमें समाहित हैं उन सब चीज़ों को हम कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। और इस यूनिट से आप देखेंगे चार से पाँच तक के प्रश्न पूछे जाते हैं और बहुत ज़्यादा डीप उनको नहीं पूछा जाता है। मेनली या तो आप देखेंगे कि मनोविश्लेषणवाद या जो आपका गांधीवाद है या लोहिया दर्शन है, ठीक है, या फिर आपका दलित विमर्श है, उसकी जो विशेषताएं हैं, करेक्टरिस्टिक्स हैं या कुछ और चीज़ें जो उनमें महत्वपूर्ण हैं वही पूछी जाती हैं। इसके अलावा कोई ज़्यादा डीप अभी तक तो नहीं पूछा गया है, क्योंकि अभी ये हमारे पाठ्यक्रम में फिलहाल एक दो सालों से ही इसको संशोधित किया गया है, तो ज़्यादा यहाँ से डीप अभी तक पूछा नहीं गया है। तो जो जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो हम आपको डिस्कस आपके साथ साझा करेंगे। तो आज के लेक्चर की शुरुआत करते हैं दोस्तों, और सबसे पहले हम जान लेते हैं आपकी जो हिंदी नवजागरण और स्वाधीनता आंदोलन की हम बात कर रहे हैं, तो इसमें हम देखेंगे भारतीय नवजागरण और स्वाधीनता आंदोलन। सबसे पहले हम इस चीज़ को इसमें कवर करने वाले हैं जो आपका भारतीय नवजागरण और स्वाधीनता आंदोलन है। तो देखिए यहाँ पर लिखा गया है, उन्नीसवीं शताब्दी में भारतीय समाज संक्रमण के जिस तीव्र दौर से गुजरा उसे चिंतकों ने अलग अलग नाम दिया, जैसे पुनरुत्थान, नवजागरण, पुनर्जागरण, नवोत्थान, रेनेसां इत्यादि। तो देखिए यहाँ पर आपने एक चीज़ देखी होगी कि ये जो संक्रमण, तो संक्रमण से हम क्या समझते हैं, एक ऐसा समय आता है जब एक पीढ़ी दूसरी पीढ़ी के साथ या एक चीज़ दूसरी चीज़ के साथ टकराहट उत्पन्न करती है और हम किसी दूसरे फेज़ में जाने वाले होते हैं, तो उसी को कहा जाता है संक्रमण का दौर।
जैसे मान लीजिए अभी रीतिकाल का दौर चला था, तो रीतिकाल के बाद आप देखते हैं कि रीतिकाल के समय में किस तरीके की रचनाएं रची जा रही थी और किस तरीके से रीतिकालीन जो सामाजिक परिवेश था, ये सब चीज़ें हम देखते हैं। और उसके तुरंत बाद हम आधुनिक काल में जब जाते हैं तो वहाँ पर राष्ट्रीयता की भावना उत्पन्न हो गई थी। वहाँ पर जो प्राचीन मूल्य थे उनके साथ जो उस समय की जो परिस्थितियाँ थीं उनका आपसी एक टकराहट था और यही टकराहट ही क्या मानी जाती है, संक्रमण का दौर माना जाता है, जहाँ पर एक चीज़ खत्म हो रही होती है और दूसरी चीज़ चल रही होती है। ठीक है, तो वहाँ पर आप देखेंगे कि कुछ पुराने अंश भी रहते हैं, कुछ पुरानी चीज़ें भी हैं, पुरानी मान्यताएं मान्यताएं भी रहती हैं और नई चीज़ों का ईजाद भी वहाँ पर होता है। और यही नए और पुराने के बीच का जो संघर्ष कहलाता है, इसी को संक्रमण माना जाता है। और यहाँ पर देखिए कहा क्या गया है कि उन्नीसवीं शताब्दी में भारतीय समाज में क्या था, संक्रमण की जिस तीव्र दौर से गुजरा उसे चिंतकों ने अलग अलग नाम दिया। तो उस स्थिति को, जो वो टकराहट की स्थिति थी, उस स्थिति को देखिए अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग तरीके से अभिहित करने की कोशिश की है। तो देखिए कुछ एक कहते हैं इसको पुनरुत्थान, कि पुनरुत्थान, दोबारा से किसी चीज़ का उत्थान होना, नवनिर्माण होना एक तरीके से। ठीक है, कुछ जो लोग इसको क्या कहते हैं, वो कहते हैं नवजागरण, कि नई जागृति, है ना। फिर है पुनर्जागरण। पुनर्जागरण का मतलब भी क्या है, लगभग लगभग सब इनका मतलब एक ही निकलता है कि दोबारा से जागना। ठीक है, नवोत्थान, नया उत्थान जिसको कहते हैं। तो नवोत्थान नाम जो दिया है ये रामधारी सिंह दिनकर ने दिया है, नवोत्थान। ठीक है, तो इसको आपने याद रखना है। और जो रेनेंसा है, देखिए रेनेंसा है ना, इसका मतलब भी क्या है, नवजागरण है। और इसका जो सबसे पहला जो प्रयोग किया गया था ये फ्रांसीसी इतिहासकार मिशेसेट ने किया था इसका पहला प्रयोग। तो ये जो सब नाम हैं दिए जाते हैं किसके लिए, पुनर्जागरण के लिए या नवजागरण के लिए। तो ये तो आपका भारतीय नवजागरण के संबंध में कि उन्नीसवीं शताब्दी के आसपास संक्रमण के पश्चात जो स्थिति हुई उसको अलग अलग विद्वानों ने क्या नाम दिए, पुनर्जागरण, पुनरुत्थान, नवोत्थान इत्यादि इत्यादि। अगर हम बात करें रेनेंसा की, तो सबसे पहले जो ये आपका रेनेंसा शब्द आया है, देखिए इसका अर्थ भी क्या माना जाता है, नवजागरण या पुनर्जागरण ही माना जाता है। और इस शब्द का पहला प्रयोग जो फ्रांसीसी इतिहासकार मिशेसेट हुए हैं, इन्होंने उन्नीसवीं सदी के पूर्वार्ध में कर लिया था। ठीक है, तो ये चीज़ आपने यहाँ से याद रखनी है कि किसने किया था, मिशेसेट ने किया था। और ये कहाँ से संबंधित थे, फ्रांस से संबंधित थे। तो ये चीज़ें कॉमन सी चीज़ें हैं, इन चीज़ों को ही पूछा जा सकता है अभी तक फिलहाल जहाँ तक इस यूनिट से बात की जाए। क्लियर है इतना कर कि आपको याद रखना है भारतीय नवजागरण के बारे में ये ये चीज़ें। पहला प्रयोग मिशेसेट ने उन्नीसवीं सदी के पूर्वार्ध में। नेक्स्ट देखिए कि भारत में नवजागरण शब्द का पहला प्रयोग रामविलास शर्मा ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण उन्नीस सौ सतहत्तर में किया है। तो ये अगर हम बात देखिए, सबसे पहले फ्रांसिस जो इतिहासकार हुए हैं उन्होंने किया। लेकिन अगर हम भारत के दृष्टिकोण से देखें तो नवजागरण जो शब्द का प्रयोग पहले पहल रामविलास शर्मा ने किया है। इनकी जो प्रसिद्ध पुस्तक है महावीर प्रसाद द्विवेदी और नवजागरण, तो इसमें इन्होंने इसका प्रयोग किया था। तो ये था भारतीय नवजागरण की एक इंट्रोडक्शन छोटी सी कि किस तरीके से ये प्रचलित हुआ। अगर हम देखें कि वर्तमान में आपका जो हिंदी में इसका प्रयोग किसने किया है, ये रामविलास शर्मा ने हिंदी में किया है, ठीक है। तो ये चीज़ थोड़ी सी ज़्यादा महत्वपूर्ण है इस संबंध में। एंड इसके अलावा आगे देखिए हम क्या देख लेते हैं अब आपका जो नवजागरण और स्वाधीनता आंदोलन में क्या चीज़ है। तो इस संबंध में रामस्वरूप चतुर्वेदी ने अपना एक महत्वपूर्ण कथन यहाँ पर दिया है। देखिए ये कहते हैं कि नवजागरण दो संस्कृतियों की टकराहट से उत्पन्न रचनात्मक ऊर्जा है। तो देखिए जैसे ही मैं पहले ही आपको ये चीज़ बता रहा था कि दो संस्कृतियां, एक प्राचीन और एक आपका जो उस समय की है, है ना, एक जो चली आ रही है, एक जो पनपने वाली है, उन दोनों के बीच में क्या है, टकराहट होती है और उस टकराहट से जो रचनात्मक ऊर्जा है, है ना, यही क्या है, यही आपका नवजागरण है, ठीक है। और इस ऊर्जा के प्रभाव स्वरूप दोनों संस्कृतियां एक दूसरे की अच्छाइयां ग्रहण करना चाहती हैं। तो देखिए जो चीज़ें पहले खराब थी या कुछ बाद की खराब है, उन दोनों चीज़ों का मिश्रण जो बनता है वही संक्रमण का दौर था। संक्रमण के दौर को ही नवजागरण का नाम दिया गया। और जो आपके रामस्वरूप चतुर्वेदी हैं ये कहते हैं कि ये दो संस्कृतियों की टकराहट है और इस टकराहट से जो रचनात्मक ऊर्जा मिलती है और उसके फलस्वरूप क्या होता है कि जो अच्छाइयाँ हैं वही ग्रहण करती हैं दोनों संस्कृतियों में, ठीक है, और अपनी बुराइयां वो छोड़ना चाहती हैं। यही संपूर्ण सांस्कृतिक प्रक्रिया समाज के इतिहास में नवजागरण कहलाती है। तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण ये कोटेशन है रामस्वरूप चतुर्वेदी की। इसके अलावा हिंदी नवजागरण से रिलेटेड जो जो भी महत्वपूर्ण पंक्तियां होंगी या महत्वपूर्ण जो कोटेशंस होंगी उनको हम आगे वाले लेक्चर में डिस्कस विस्तार से करेंगे। आज हम मेनली भारतीय नवजागरण और स्वाधीनता आंदोलन की जो पृष्ठभूमि है उसके ऊपर बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर दो संस्कृतियों की टकराहट हमने देख ली कि ये मेन चीज़ थी और इसी मेन चीज़ को नाम दिया गया नवजागरण। क्लियर है इतना यहाँ तक? आगे देखिए, उन्नीसवीं सदी में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, राजा राम मोहन राय के समाज सुधार के कार्य, भारतेंदु का आगमन तथा सरस्वती पत्रिका द्वारा नवजागरण का आरंभ व प्रचार प्रसार हुआ। तो देखिए कौन कौन सी चीज़ें ऐसी महत्वपूर्ण थी जिनके चलते आपका नवजागरण का उदय या आरंभ माना जाता है। तो आपने देखा होगा यूजीसी नेट की परीक्षा में ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं कि इनमें से कौन से नवजागरण के उत्थान के कारण माने जाते हैं और कौन से नहीं माने जाते हैं। तो आप मेनली इन चीज़ों को देख सकते हैं कि राजा राम मोहन राय का बहुत बड़ा योगदान रहा है और इन्हीं को भारतीय जो नवजागरण है उसका अग्रदूत कहा जाता है। अगर हम हिंदी नवजागरण की अग्रदूत की बात करें तो वो किसको कहा जाता है, वो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को कहा जाता है। तो दो अलग अलग चीज़ें हैं। देखिए, अगर हिंदी नवजागरण की बात करें तो उसके भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। अगर आप बात करें भारतीय नवजागरण के अग्रदूत तो वो राजा राम मोहन राय हैं। ठीक है, इनके जो समाज सुधार के कार्य थे, जैसे आपका सती प्रथा हो गया, इनको ख़त्म करने के लिए इन्होंने बहुत ज़्यादा संघर्ष किया था और यही क्या है, इसी के चलते आपको माना जाता है कि ये नवजागरण में एक तरीके से इनका जो इन्होंने एक स्तंभ की भांति काम किया हुआ है। ठीक है, जो भारतेंदु का आगमन भी माना जाता है कि उन्होंने भी बोला कि हिंदी जो है वो नई चाल में ढली, उन अठारह सौ तिहत्तर में इन्होंने ये चीज़ कही है। ठीक है, तो ये पंक्ति भी आप देखते हैं कि बहुत बार पूछी जाती है कि ये किसकी है, ये किसने कहा था कि हिंदी नई चाल में ढली है। ठीक है, तो ये भारतेंदु हरिश्चंद्र ने कहा है। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र का आगमन भी माना जाता है कि नवजागरण में एक बहुत बड़ा रोल इनका रहा है। तो आप देखते हैं कि भारत दुर्दशा, तो ये बार बार ये कहते रहते हैं कि हाँ हाँ भारत दुर्दशा देखी ना जाई, रो बहु मिली सब आके भारत भाई की, सब मिलके रोते हैं भारत की जो दुर्दशा है कि यहाँ का जो धन था वो विदेशों में चला गया है। ठीक है, यहाँ का जो धन धान्य था, यहाँ का जो सोने की चिड़िया हुआ करता था एक वक्त देश, आज वो क्या है, वो खाली है। लोगों को जागृत करने के लिए उन्होंने अलग अलग तरीके से अपने नाटकों के माध्यम से, अपनी कविताओं के माध्यम से इन्होंने प्रेरित करने की कोशिश की है और वही कोशिश ही नवजागरण कहलाई। ठीक है, आगे देखिए सरस्वती पत्रिका। तो सरस्वती पत्रिका की का भी बहुत ज़्यादा योगदान माना जाता है आपका हिंदी नवजागरण में। तभी तो आप जो रामविलास शर्मा देखते हैं, देखिए उन्होंने महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण लिखा हुआ है। ठीक है, जो इनका आलोचनात्मक ग्रंथ माना जाता है। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी और सरस्वती पत्रिका, ये दो चीज़ें आपने याद रखना है कि नवजागरण में इनका जिक्र आप कहीं भी किसी भी वक्त कर सकते हैं। अगर आपने इस बार यूजीसी सॉरी आपका एचपी यूनिवर्सिटी में जो पीएचडी का एंट्रेंस हुआ है, तो यहाँ पर इस तरीके से ही एक प्रश्न पूछा गया था, हिंदी नवजागरण और जो स्वतंत्रता से पूर्व जो कथा साहित्य था उसमें आपने तारतम्य बिठाना था, या इस तरीके से कुछ प्रश्न पूछा गया था, तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ ये है, है ना। तो ये थी प्रमुख जो चीज़ें कि जिनके चलते, जिसके द्वारा आपका नवजागरण का आरंभ हुआ है। तो वो जो बड़ी बड़ी घटनाएं थी, एक तो राजा राम मोहन राय के सुधार के कार्य, भारतेंदु का आगमन, सरस्वती पत्रिका, महावीर प्रसाद द्विवेदी, इनको आपने याद रख लेना है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु हैं, किसके संदर्भ में, नवजागरण के संदर्भ में। तो ये थे रामस्वरूप चतुर्वेदी का प्रमुख कथन और प्रमुख जो आगे की चीज़ें थी जिनकी वजह से नवजागरण का उदय या आविर्भाव माना जाता है। चलिए अब हम आगे देख लेते हैं इसके पश्चात कि जो भारतीय नवजागरण और स्वाधीनता आंदोलन में है, तो सबसे पहले अगर नवजागरण की हम बात करें कि इसका आविर्भाव कहाँ पर हुआ है, तो देखिए नवजागरण की उत्पत्ति सर्वप्रथम बंगाल में घटित मानी जाती है। ठीक है, और जैसे आपका प्लासी के युद्ध के पश्चात की अगर ये बात करें, लगभग सत्रह सौ सत्तावन में ही जो बंगाल था वो अंग्रेज़ों के अधीन हो गया था, है ना। और उनकी जो पूंजीवादी संस्कृति या शिक्षा साहित्य के संपर्क में वो पूरी तरीके से बंगाल आ चुका था। और स्वाभाविक सी बात है कि बंगाल जो है वो उसको उसका लाभ मिलता और वो नवजागरण वहाँ पर सबसे पहले पहल आया है। तो ये प्रश्न हो सकता है पूछा जाए कि नवजागरण की उत्पत्ति सबसे पहले कहाँ घटित मानी जाती है, तो ये मानी जाती है आपकी बंगाल में। और समाज सुधार, वैज्ञानिक दृष्टिकोण और आदर्श समाज की परिकल्पना के चलते ही नवजागरण की उत्पत्ति हुई थी। तो ये लाइन भी अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए कि किस चीज़ के लिए नवजागरण की उत्पत्ति हुई थी, नए जो सामाजिक सुधार के कार्य थे उनके लिए, चाहे सती प्रथा हो गया, चाहे विधवा पुनर्विवाह की बात हो गई, या फिर जाति प्रथा का उन्मूलन हो गया, ये जो सारी चीज़ें हैं, धार्मिक कर्मकांडों का जो विरोध हो गया, इन सब चीज़ों को ख़त्म करने के लिए ही आ, क्या हुआ था आपका जो नवजागरण था उसका आविर्भाव माना जाता है, है ना। आदर्श समाज की कल्पना, है ना, ये चीज़ आपने यहाँ से याद रखनी है। क्लियर है। अगर हम बात करें कि नवजागरण का जो प्रमुख उद्देश्य क्या था, इसका प्रयोजन क्या था, तो वो भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि इसमें जो वेद पुराण थे या पुरानी संस्कृति था उनका निर्वाह करना नहीं था, बल्कि हमारे समाज को एक नई दिशा देना इसका प्रमुख उद्देश्य माना जाता है, है ना। और नई संस्कृति और नया संसार बनाने का ये प्रयास था, ठीक है। और इस संदर्भ में अनेक सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन चलाए गए जो तर्क व बुद्धि पर केंद्रित माने जाते हैं, न कि कोरी भावुकता पर। तो ये कहते हैं कि ये नए संसार या नई संस्कृति को पनपाने के लिए न सिर्फ कपोल कल्पनाएं की गई, लेकिन आपको जो तर्क और बुद्धि पर भी इस पे केंद्रित ये आंदोलन आपके रहे हैं, जो भी धार्मिक सुधार के कार्य उस वक्त हुए हैं। तो एक चीज़ आपने यहाँ से और याद रखनी है कि हम अगर बात करें भारतीय समाज के इतिहास में तो दो जागरण की हम बात करते हैं। तो सबसे पहले जब हमने भक्तिकाल के बारे में पढ़ा था तो भक्तिकाल को भी लोक जागरण का नाम दिया गया था, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दो जागरण जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण माने जाते हैं। पहला तो है आपका मध्यकाल से संबंधित, जिसको हम भक्तिकालीन कहते हैं, है ना। जब भारत में इस्लाम का आगमन हुआ था और इस्लामी जो संस्कृति थी उनकी कट्टरता, जिसमें आपने देखे हैं कि अलग अलग विद्वानों ने वहाँ पर अलग अलग तरीके से अपनी अपनी व्याख्याएं दी थी। कईयों ने कहा कि ये स्वाभाविक आंदोलन है, कईयों ने कहा कुछ है। हालांकि आपका जो भक्तिकाल है उसको भी लोक जागरण का नाम दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर मेनली हम जो दूसरा जागरण है जो उन्नीसवीं शताब्दी से संबंधित है, जहाँ पर अंग्रेज़ों का भी राज हो गया था और अंग्रेज़ों के राज के चलते हमारी जो सम आपकी सम जो यहाँ की प्रतिष्ठा थी भारतवर्ष की, वो कहीं ना कहीं ख़त्म हो गई थी। तो उसके विरुद्ध जो ये चीज़ें थी, जो औपनिवेशिक नीतियों के तहत जो हमारे जल जंगल ज़मीन पर जो अधिकार औरों का हो गया था, उसके विरुद्ध ये लड़ाई थी। ये नवजागरण की बात यहाँ पर हो रही है। तो ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है अपने आप में। क्लियर है यहाँ तक इतना? चलिए अब हम इसके पश्चात आगे देख लेते हैं कि जो प्रमुख समाज सुधार के आंदोलन या जो प्रमुख नेता रहे हैं, जो प्रभावी नेता रहे हैं, वो कौन कौन से माने जाते हैं। तो देखिए एक चीज़ तो यहाँ पर तय है कि आपका जो नवजागरण था वो उन्नीसवीं शताब्दी का नवजागरण माना जाता है। मेन रोल इसमें ये आप कह सकते हैं कि स्वाधीनता आंदोलन के साथ ये एक दूसरे से अटैच्ड हैं, है ना। इनको हम एक दूसरे से अलग नहीं कर सकते कि उस वक्त क्या है, जो हमने पहले भी बात की कि संक्रमण का दौर उसको माना जाता है। पहले जो आपके सामंतों के खिलाफ लड़ाई थी, धीरे धीरे जब अंग्रेज़ों का आगमन हुआ तो वो अंग्रेज़ों के विरुद्ध वो लड़ाई लड़ी जाने लगी, है ना। तो इसीलिए माना जाता है कि जो नवजागरण परंपरा और संस्कृति को वैज्ञानिक तर्क व विधान, है ना, सामाजिक राजनीतिक अभिप्रायों से जोड़ने वाली चेतना मानी जाती है जो आपकी नवजागरण है, ठीक है। इसका जो सीधा सा प्रभाव किस पर पड़ा है वो भारत पर पड़ा है और यही कारण है कि भारत में जो है नवजागरण का सबसे महत्वपूर्ण प्रभाव जो आपके धार्मिक सुधार आंदोलन के रूप में देखने को मिलता है, ठीक है। तो देखिए, जैसे मैंने पहले भी कहा था कि जितने भी आपके आंदोलन उस वक्त हुए हैं उन्नीसवीं शताब्दी में, वो सिर्फ बुद्धि और तर्क पर केंद्रित थे, न कि आपकी भावुकता और कल्पना पर केंद्रित रहे हैं। तो देखिए, उनमें आपके जैसे सती प्रथा हो गया, शेष जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई, छुआछूत, धार्मिक आंदोलन, दास प्रथा, ये जो सारी चीज़ें थी ये उस वक्त कहीं ना कहीं विद्यमान रही हैं, ठीक है। और इन्हीं बुराइयों को ख़त्म करने के लिए आपके हर समाज में, ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ भारत में ही लोग पैदा हुए हैं, जो भी जहाँ भी जिस भी देश में जब जब इस तरीके की घटनाएं घटती हैं तो कुछ ना कुछ लोग, जागरूक लोग हम कह सकते हैं या प्रभावी जो लोग होते हैं वो आवाज़ उठाते हैं। और ऐसे ही जो प्रभावी नेता और उनके जो कार्य रहे हैं, यह देखिए यहाँ पर सबसे पहला नाम है राजा राम मोहन राय का, ठीक है। तो जितने भी ये लोग रहे, देखिए इन्होंने समाज सुधारकों, इन समाज सुधारकों ने क्या किया कि जो धर्म का जो मानवतावादी और उपयोगितावादी जो दृष्टिकोण है उसको ही इन्होंने अपनाया है। और इन आंदोलनों का जो प्रमुख उद्देश्य रहा है वो सुधारात्मक परिवर्तन लाना ही रहा है। आप देखते हैं कि जिस वक्त उस वक्त के जो नाटक थे, उस वक्त की जो दूसरी रचनाएं थी, है ना, कविताएं थी, उनमें क्या था, समाज सुधार का ही संदेश संदेश दिया जाता था, ठीक है। तो राजा राम मोहन राय का यहाँ पर अगर हम जिक्र करें तो देखिए इन्होंने क्या किया है। सबसे पहली बात तो ये है कि जो भारतीय नवजागरण का इनको अग्रदूत माना जाता है, ये चीज़ मैंने आपको पहले ही बता दी है, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने क्या किया कि जो सती प्रथा था उस पर प्रतिबंध लगाया, तो ये बहुत बड़ा और क्रांतिकारी इनका एक कदम माना जाता है भारतीय नवजागरण में, ठीक है। इसके पश्चात दूसरा जो नाम आता है महत्वपूर्ण नाम, ईश्वर चंद्र विद्यासागर। तो इन्होंने आपका जो विधवा पुनर्विवाह है उसके लिए जद्दोजहद की, उसके लिए इन्होंने संघर्ष किया, ये भी एक महत्वपूर्ण काम माना जाता है आपके इस समय में, ठीक है। फिर है दयानंद सरस्वती, तो इन्होंने धार्मिक कर्मकांडों का विरोध किया है और दयानंद सरस्वती की जो प्रमुख कृति मानी जाती है आपकी सत्यार्थ प्रकाश, और ये भी हिमाचल प्रदेश के जो आप विश्वविद्यालय का जो पीएचडी का एंट्रेंस था उसमें प्रश्न पूछा गया था कि सत्यार्थ प्रकाश का जो रचनाकाल कब है, ये अठारह सौ चौहत्तर या पचहत्तर के आसपास इसका रचनाकाल माना जाता है। तो इसमें इन्होंने क्या किया है, आपका जो धार्मिक कर्मकांड है उसमें उसका इन्होंने जमकर विरोध किया है। लेकिन इसके साथ ही साथ आप देखते हैं कि जो आपके विवेकानंद हुए हैं, आपके महात्मा गांधी हुए हैं, है ना, इनका भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान रहा है आपके नवजागरण में और देश की स्वाधीनता आंदोलन में, ठीक है। एंड उसके पश्चात देखिए ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले, तो इनका नाम शायद कोई बिरला ही होगा जो नहीं जानता होगा, जिन्होंने जाति उत्पीड़न के लिए घोर या कठिन विरोध जिन्होंने किया है जाति उत्पीड़न का, ठीक है। और ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले, तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण और प्रमुख नाम रहे हैं। मेनली मैंने यहाँ पर वही चीज़ें रखी जो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं और जिन जिनसे रिलेटेड प्रश्न बनने की संभावना यहाँ से हो सकती है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपने याद रखनी है, हो सकता है इनको मिलान के लिए पूछा जाए, है ना, तो आपने इनको एक बार अपने दिमाग में अच्छे से इनको बिठा लेना है कि कौन कौन सी चीज़ें हैं। तो इसके अलावा भी आप देखते हैं बहुत ज़्यादा आपके क्रांतिकारी समाज जो लोग रहे हैं उनके चलते हमें स्वतंत्रता मिली है और उन्हीं के चलते जो आपका नवजागरण है, जैसे आपकी कांग्रेस की स्थापना हो गई, जैसे आपका भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु की फांसी हो गई, तो ये सब लोगों के जो संघर्ष हैं उनके चलते ही हमारा जो नवजागरण और हमारे जो स्वाधीनता आंदोलन है वो कहीं ना कहीं सक्सेस हुआ है। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें थी आपके जो प्रमुख सुधारवादी व प्रभावी जो नेता उनके कार्य रहे रहे हैं। अब हम इसके पश्चात आगे देख लेते हैं कि आपका जो नवजागरण है उसका प्रभाव क्या माना जाता है। तो देखिए, अगर हम प्रभाव की बात करें कि कोई भी चीज़ जब घटती है तो उसका कुछ ना कुछ प्रभाव ज़रूर पड़ता है, कुछ ना कुछ उद्देश्य उसका ज़रूर रहता है। ये चीज़ हम पहले भी पढ़ चुके थे जब हम आपका साहित्य शास्त्र पढ़ रहे थे कि आपका चाहे काव्य हो चाहे कोई भी चीज़ हो, वो कहीं ना कहीं किसी न किसी उद्देश्य से ज़रूर लिखी जाती है या की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम नवजागरण के प्रभाव की बात करें तो सबसे पहले है कि लोगों में अधिकारों के प्रति जागरूकता का इसमें उदय माना जाता है कि लोग जो अपने अधिकार को अब समझने लगे थे, उनको समझ ये चीज़ आने लग गई थी कि उनकी जो दुर्दशा का कारण सिर्फ और सिर्फ जो ज़मींदार हैं वो ही नहीं है, जो हम रीतिकाल में पढ़ रहे थे कि जो सामंत थे वही शोषण करता है, लेकिन जैसे अंग्रेज़ों का आगमन हुआ तो सामंतों के साथ साथ जो अंग्रेज़ थे वो भी भारतीयों का शोषण कर रहे थे और ये चीज़ भारतीयों को अच्छे तरीके से समझ आ गई थी और उनकी जो गलत नीतियाँ थी उनका विरोध करना भी वो जान चुके थे। और यही कारण है कि बीसवीं सदी में जो आपके आंदोलन थे वो राष्ट्रीय आंदोलन के रूप में पनपे, ठीक है। तो ये था लोगों में जागरूकता लाना इसका प्रमुख आ, प्रभाव माना जाता है नवजागरण का। तो आपने तीन चार पंक्तियां देखी होगी, कई बार परीक्षा में पूछी जाती हैं, उनमें से कौन सी सही हैं और कौन सी गलत हैं, इस तरीके से प्रश्न बनता है। तो ये ये चीज़ें बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है याद रखना, आपकी एक विशेषताएं, उसके प्रभाव और उसकी जो अन्य जो चीज़ें हैं उनको भी आपको याद रखना है। यहाँ पर तथ्यात्मक या आप ऐसे समझें कि डेट, हाँ भाई ये ये चीज़ है, तो ये यहाँ से इस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना कम है। तो आपने देखा भी होगा पिछली बार जो स्त्री विमर्श, वहाँ से एक प्रश्न पूछा गया था कि वो कौन सी ऐसी चीज़ है जो स्त्री विमर्श से संबंधित नहीं है, है ना। तो ऐसी चीज़ें ही आपको यहाँ से इस यूनिट से पूछे जाने की संभावना ज़्यादा है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए राजनीतिक चेतना का उदय। तो राजनीतिक चेतना का उदय स्वाभाविक है कि अगर राजनीतिक चेतना का ही उदय नहीं होगा तो नवजागरण की हम कल्पना भी नहीं कर सकते। तो इसलिए ये कहा जाता है कि जो भी आपका उस वक्त का दौर था, है ना, नवजागरण के समय का, तो उसमें राजनीतिक चेतना का उदय हुआ है। और जिसमें सबसे महत्वपूर्ण जो घटना मानी जाती है ये कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी, अठारह सौ पचासी ईस्वी में मानी जाती है। ठीक है, तो राजनीतिक और सामाजिक जो अधिकारों की मांग थी ये यहाँ पर ज़्यादा बड़ी है इस वक्त में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए किसान अंग्रेज़ों की नीतियों से वाकिफ़ हुए। तो ये चीज़ मैंने आपको पहले ही शुरुआत में बता दी थी कि जो आ, किसान थे वो अपनी जो उनकी नीतियाँ थी अंग्रेज़ों की, उनकी नीतियों से वो अच्छे तरीके से वाकिफ़ हो गए थे। जैसे आपका रॉलेट एक्ट हो गया, जिसके चलते आपके जो भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को फांसी के फंदे पर चढ़ा दिया गया था। तो ये जो चीज़ें हैं ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है जो आपके नवजागरण का प्रभावों में इनको गिना जाता है। ठीक है, और इसके साथ ही साथ आप देखें कि नवजागरण के आधुनिक जो भावबोध हैं उन्होंने भी लोगों को जागरूक करने का आ, काम किया हुआ है। ठीक है, तो ये थे जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। आगे है देखिए आर्थिक शोषण के खिलाफ संघर्ष। तो देखिए आर्थिक शोषण के खिलाफ जो संघर्ष है वो किसके द्वारा इन्होंने बताया है कि जो दादा भाई नौरोजी के द्वारा ये बताने की कोशिश की गई है कि जो अंग्रेज़ों ने भारत का शोषण आर्थिक और संदर्भ में आरंभ किया, शिक्षा व आधुनिक ज्ञान विज्ञान से जो लैस थे दादा भाई नौरोजी, उन्होंने अंग्रेज़ों की इस आर्थिक नीतियों की पोल खोल दी थी। तो हर एक व्यक्ति ने, जो भी उस वक्त जो शिक्षित व्यक्ति था, है ना, उसने क्या किया है, उसने इनका विरोध किया है। इसके अलावा राष्ट्रीयता की भावना से स्वतंत्रता संग्राम का उदय व स्वदेशी की मांग। तो ये सबसे बड़ी चीज़ आप देखेंगे कि स्वदेशी की मांग और राष्ट्रीयता की जो भावना है वो स्वतंत्रता की भावना में तब्दील हो गई और उसका स्वतंत्रता संग्राम का उदय हुआ और आपकी जो स्वदेशी थी उसकी मांग उठाई गई है। ये भी नवजागरण का एक महत्वपूर्ण प्रभाव माना जाता है। तो इसके साथ ही साथ अगर हम बात करें देखिए शिक्षा व्यवस्था की, कि अंग्रेज़ों ने हालांकि यहाँ पर हो सकता है उन्होंने गलत चीज़ें या गलत नीतियाँ उनके हमारे ऊपर रही हैं, लेकिन जो शिक्षा का प्रसार उन्होंने किया उससे हमारे देश के जो भी शिक्षित लोग रहे हैं उन्होंने यूरोपीय जो देश थे दूसरे, उन देशों के साहित्य को पढ़ा, उन वहाँ के संघर्षों को पढ़ा और जिसके चलते वो काम आया हमारे अपने इस नवजागरण को ज़्यादा तेज़ी या इसको ज़्यादा इसका प्रचार प्रसार करने में। ठीक है, तो शिक्षा का एक अहम रोल रहा है और शिक्षित लोगों ने ही इसको आगे बढ़ाने की कोशिश की है। तो ये था आपका नवजागरण, भारतीय नवजागरण। इसके पश्चात फिलहाल हम आज यहीं तक करेंगे और अगले वाले लेक्चर में हम देखेंगे आपका जो हिंदी नवजागरण है उसके संदर्भ में और उसके बाद जो खड़ी बोली आंदोलन वगैरह वगैरह हो गया। तो ये था मेनली पूरा जो भारतीय नवजागरण है। ठीक है, अब हम हिंदी नवजागरण की बात करेंगे जिसके अग्रदूत किसको माना जाता है, भारतेंदु हरिश्चंद्र को माना जाता है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। ये एक थोड़ी सी इसकी जो पृष्ठभूमि थी वो हमने यहाँ पर रख दी है कि आपका जो भारतीय नवजागरण क्या था, उसकी जो पृष्ठभूमि और स्वाधीनता आंदोलन क्या है, ये चीज़ें हमने यहाँ पर रख दी हैं। तो जो जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनको आप एक बार नोट डाउन कर लीजिए। अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ नहीं जुड़े हैं तो आप उसके साथ भी जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हम जो भी चीज़ें पढ़ाते हैं इससे रिलेटेड क्विज़ करते रहते हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के ज़रिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ सीधे जुड़ सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो में कहीं भी कुछ भी डाउट लगता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बता सकते हैं, हमें फीडबैक दे सकते हैं। अगर हमें कुछ सुधार करने की और ज़रूरत है तो वो भी हमें आप बता सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, जल्द ही मुलाकात होगी नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।